प्रदेश में जहां एक तरफ बीजेपी नरेंद्र मोदी की लहर के साथ आगे बढ़ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ इनेलो भी लंबे अरसे से खाता खोलने के लिए बेताब है। एक तरफ जहां इनेलो तमाम तरीके से अगर हम बात करें भ्रष्टाचार के मुद्दे को उठाती है, तो वहीं दूसरी तरफ विकास में भेदभाव का मुद्दा भी इनेलो जोर शोर से उठा रही है। रोहतक से जब इनेलो प्रत्याशी शमशेर खरकड़ा से janta tv ने बात की तो क्या कुछ कहा उन्होंने, आप खुद सुनिए।
की जंग शुरू हो गई है और हम एक चीज देख रहे हैं कि लंबे वक्त से अपना खाता भी नहीं खोल पाई इनेलो पार्टी, इस बार क्या कुछ करने वाले। इस बार इनेलो ने एतबार जताया है। हमारे साथ शमशेर सिंह खरकड़ा जी जुड़े हुए हैं। लंबे वक्त से हमें कहें कि सोशल वर्कर की बात करें या फिर हमें कहें कि अच्छा खासा जुड़ाव रहा ताऊ देवीलाल के साथ भी, क्या महसूस कर रहे हैं? सबसे पहले मैं यही जानना चाहूंगी रोहतक सीट को लेकर, क्योंकि ये वो सीट है जहां पर hooda का गढ़ माना जाता है, hooda की जमी मानी जाती है।
देखिए, गढ़ कभी भूपेंद्र hooda का नहीं रहा। ये गढ़ हमेशा दीनबंधु सर छोटूराम चौधरी देवीलाल, पंडित भगवत दयाल शर्मा और पंडित श्री राम शर्मा का गढ़ रहा। ये अफसोस है, इस दुर्भाग्य है इस इलाके का कि भूपेंद्र hooda दस साल बतौर मुख्यमंत्री लूट का राज रहा, झूठ का राज रहा कि कलंक लगा के इस इलाके पर चला गया।
सबसे बड़ी बात ये आपने जिक्र किया शासन का, हम एक चीज देखते हैं कि ये वही सीट है जहां पर ताऊ देवीलाल भी तीन बार हारे हैं।
देखिए, चौधरी देवीलाल जो चुनाव हारे वो विपक्ष का वोट बटा था, इसलिए चुनाव हारे। इस बार विपक्ष का वोट बट नहीं रहा। इस बार भले ही बीजेपी का उम्मीदवार अलग है, लेकिन बीजेपी का उम्मीदवार कमजोर और डम्मी है, इसलिए लोगों ने मान लिया कि भूपेंद्र hooda के साथ बीजेपी, haryana बीजेपी की मैच फिक्सिंग है।
कुछ ही दिन पहले नरेंद्र मोदी गोहाना में कहते हैं कि जनता जो है वो अब किसी चश्मे से ना देखे और अब वोटों को बांटने की कोशिश।
नहीं, मैं मैं ये मैं, मैं देखिए देखिए, जहां तक चुनाव का ताल्लुक है, चुनाव में हम अलग अलग चुनाव लड़ रहे हैं, हाँ। तो निश्चित रूप से मोदी जी को यही कहना चाहिए जो उन्होंने कहा। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में अटल बिहारी वाजपेयी ने भी ये बोला था जो आज मोदी ने बोला, तो फिर अटल बिहारी वाजपेयी समर्थन मांगने क्यों आए? आज मोदी जी कह देना कि हम किसी भी कीमत पर इंडियन नेशनल लोकदल का समर्थन चुनाव के बाद नहीं लेंगे, कह के दिखाए कोई बीजेपी का नेता।
बीजेपी काफी हद तक हमें देख रहे हैं कि जो लहर नजर आ रही थी या जो मजबूती नजर आ रही थी, सीटों को बांटने के बाद हर सीट पर विवाद हुआ और हम देखते हैं कि प्रदर्शन होता है, प्रदेश अध्यक्ष का पुतला फूंका जाता है, तो वो क्या चीज है?
देखिए, बीजेपी में एक धड़ा है जो नरेंद्र मोदी को किसी भी कीमत पर प्रधानमंत्री नहीं बनने देना चाहता। वही धड़ा है जिसने उन्नीस सौ अट्ठानवे में हमारे साथ समझौता नहीं होने दिया, ये वही धड़ा है जिसने अब समझौता नहीं होने दिया। ये धड़ा नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनाने के मामले में शुरू से अड़ंगे लगा रहा है।
एक बात जो अभय चौटाला के बयानों में अक्सर हम सुनते हैं कि दीपेंद्र hooda बीमार है, क्या आपको लगता है कि वाकई सहानुभूति वोट बटोरने की कोशिश है क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी एक वजह है, या फिर इसे आप ऐसे मानते हैं कि श्योर है दीपेंद्र hooda की वाकई ये सीट तो जीत ही जाएंगे?
देखिए, दीपेंद्र hooda की हार नहीं है, जमानत जब्त है।
सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इनेलो सत्ता में आ रही है या इनेलो के कैंडिडेट्स आ रहे हैं जनता के बीच में, वो क्या इश्यूज हैं जिनको लेकर हमें कहें कि आगे की राजनीति आप करने वाले हैं, जनता आपको वोट दे तो क्या वायदे हैं या क्या आप उनको मूलभूत सुविधाएं देने वाले हैं?
हमारी पहली प्राथमिकता होगी प्रदेश को साफ पानी उपलब्ध करवाए। दूसरी हमारी प्राथमिकता होगी जब आदमी बीमार हो जाए, गरीब आदमी प्राइवेट हॉस्पिटल में नहीं जा सकता, हम जो है हॉस्पिटलों की जीर्णोद्धार करेंगे।
शमशेर सिंह जी, बहुत शुक्रिया janta tv से बातचीत के लिए। दिलचस्प रहेगी ये सीट क्योंकि रोहतक का जिक्र हम कर रहे हैं, गढ़ की बात हो रही है, साख का सवाल, खुद दीपेंद्र hooda जो है cm hooda के बेटे इस सीट से हैं, तो क्या कुछ खास रहने वाला है इसकी जानकारी भी आपको देते रहेंगे। रोहतक से कैमरामैन राहुल के साथ जनता के लिए जीनत की रिपोर्ट।